असलाम उलेकुम विवर्स उमेद के आप सब खेर्यास से होंगे अलाह के करम से हम सब ठीक है और बेबी केसी हो प्रत केसी है और ये देखें जिस पर ये नाश्टा बना नाश्टा तयार हो रहा है 20-25 मिनट जो है ये इसने लिए हैं पराठे ने एक घंड़ा चाय में लिए ह और ये हमारा देशी किचिन देशी खाना और यहां से हमें रूप आ रही है ये देखें नजर आ रही है और अब जलते हैं हाल में के बच्चे क्या कर रहे हैं मैं लाइट को अन पर हूँ क्या हो रहा है असलाम अलेकूम असलाम कुना गयो फात्मा अमी समयली को नहींगा चो यह तीनों देखो यह इनकी जो चोटी सरदार है यह वाली सरदार फात्मा नहीं मिली आज हुद से फात्मा क्यों नहीं फात्मा सुपा सुपा जब उठती है तो नहीं मिलती और मेरे हस्पेन आ गए हैं और इसकी तब्यत जो है ठीक नहीं है कैसा है सर का दर्द अब है अब है डाक्टर के पास जाओ दिखा के आओ इचासरा कपड़ा आला करें है यह तकड़ों नहीं जाद रही है और बेबी ने जो है रस्यों से कपड़े उतार लिए क्यूंके कल शाम को ही तकरीबन इसने दोय थे और अभी यह दूसरे डाले हैं तो अभी मैं जा रही हूं बहर देखते हैं महां जाएंगे तो बताएंगे किस काम के लिए मैं जा रही हूं क्या है दूप में बट रहे हैं यह दूप में बटने के लिए बाज जा रही है अजवा बार नहीं बैठती टेबल पर बेंच पर और जी मेरा नाश्टा जो है आ गया है संडे का नाश्टा संडे के दिन हम ये अंडे खाते हैं संडे और फंडे संडे और फंडे हां और यह सुपा को उड़ती है इतना रोती है आज तो नहीं रोई लेकिन हमसे नहीं मिलती ना मुझसे ना अपने बाबा से है बसकिन ना फात्मा तुनीट अपास अलाक पो उटमा नाष्ट कर नुट सो नाष्ट घया है जो ऑक पतर्व बदंदर फुटिन ना स्थब screening हुट आपात्मा ऑन निवेयां ऑक मता अब यांदी है यह समय है अलो आप ज़िए ज़या चौंद पिरिया है प्वरिया ऑज पी प्वर्ला आपकर के और यह बाहर आए हूं और यह बात्मा कह रही कि आज्वा जुह पैपर चर्ड़ रही है इतनी सर्दी है क्या और ये जो है मैं आई हूँ तो दिखाती हूँ केले बाहर ये देखिए मुझे खाने तुम्हें खाने जब बनेंगे खुद पता चलेगा मुझे दिखाने केले खाट के खाले अब चले अंदर हाटो जो भर्या और यहां पर मैंने उस दिन जो है धनिया और म्रच जो है बोय थे उसका बीज डाला था तो अभी इसको पानी नहीं है मैं पानी दे रही हूँ मुझे दो मुझे दो मुझे दो को ते अखिए अधार है यह को अधिए मोझे अधार है अधार खांट पानी गोरें और फट्मा रो रही है कि में भी आमी के साथ जाओं लेके इने मैंने का कि बच्चों को चक्क्र लगवा कि आओ बेवे मुझे तो जग पानी का बाहां तालें तो ये जा रहे हैं तो फातना रो रहे थी तो मैंने का इसको तरहा सा गुमा कराओ तो फिर चलते हैं वहना हम जो है वहां काम करेंगे या इन बच्चों को साभालेंगे ना हमारे पास पानी आ रहा है ना गेस आ रही है और यहाँ पर यह घास भी उगाया है लेकिन यह अच्छी बाली जो लान लगाई है माली ने वो भी है अच्छी हो रही है सर्दियां भी है ओ देखें हवा भी लग रही है यह पत्ते हिल रहे हैं सारे लेकिन अभी सर्दी आएगी इतनी तो वेसे सर्दी नहीं है लेकिन बच्चों को जो है हम सॉक्स और सूटर वगरा पेना लेते हैं गरम टोप वगरा और मैं अभी वेट कर रही हूं कि वह आ जाए बच्चों को लेकर तो हम जाएं और जी हम आ जाए हैं पिपरी में यह देखें यह वार वाला बेंड रोड है और यहां पर हम आए हैं वैसे हम गुशन अधित में जाते हैं तो आज इससे लेने आएं सबजी मेरे असमें कहाते हैं कि यह सबजी जो है कुछ साही देता है रेट में कर दो दो आज में आज कर सक्ता है कर दो कि आज पर्फेश कर दो दो कि आज चाहिए कि आज बाद पर दो आज दो आज को आज और पर लोड को जाए यहां पर मेकेनिक हैं बाइकों के यह पूरी गली जो है यह मेकेनिक वालों की है बाइक हुआ है अटर सावा शाय है तो यह मारू जाना थमलिक अग्रा अगरिमिया जाएफ उंछत टामार आटाएफ ग्रावदा प्राव तोस्ताव बिंदिक अग्रेश जाएफ जाएफ जिए और फिर्टावदां कर अग्रेश जाना जाएफ देएफ टेस हैं जाना मौक, यह बगई लोगा टाला बीजह अवदादी है जो है याट वजसे पढ़ा द़ाने भीटा है जो रिवन्टपर अपनिए खारे बनद इटाई यह टाई जो ओई तयां जो है में मती ज्खों संंगी है यह में में किना जेहित कि अगर भागा पाजर में किलो कि जैसाब जो सब्सक्राइब अगरी आसमा को रहे अगर अधर दो जैसे अधरस पाविजी तो फिर्चे ऊसना को ना निया देखें भीन्डियों का मुसम नहीं है लेकरन मेरे घरवाले जो रहें भीन्डिया को आते हैं चोटे चोटे हैं यह मासी ले रहे हैं यह बेह ले रहे हैं और यह वाली जो एरिया है जैसे है जैसे गाउं में जो बड़े शहर होते हैं गाउं के बड़े शहर यह एरिया वेसी है गाउं गाउं वालो जैसी देखने यहां पे जो है सब्जी जो है साई मिल रही है जब चलते हैं घर हमने सब्जी ले लिए गए मुझ झाल मुझ झाल मुझ झाल मुझ झाल सबस्टेर बाल हम घर पहुंच चुके हैं मंडी वाले रखते हैं अपने पास दो तीन दिन फिर सब्जी वाले लेकर आते हैं मंडी से फिर वो रखते हैं पुरा पुरा हफ्ता फिर यहां पर हम 15 दिन रखते हैं तो यह हम जो है खुराक और गिजा लेते हैं लेकर हम थोड़ी थोड़ी बहुत लेकर आते हैं तीन दिन के लिए क्योंकि हम हमारा एरिया से दूर हैं से सब अगर नस्दी पोता है तो हम डेली की डेली देख रहाते हैं यह क्या है यह बेपी इनमें मां बदा बमिर्च चेट रहे हैं बज़रा तमास उनला है ठाचे बहुत पोड़न लाए और यहां पर देखें यह बिल्कुल ही कम है लेकिन थोड़ा बहुत गुजारा हो जाता है यह फुल में है तो इसलिए मैं शकरकंदी बना रही हूं आज है दूसरे तरीके से तो जब यह रेडी हो जाएंगी तो फिर मैं दिखाऊंगी काफी दिन से पड़ी हुई थी काफी दिन से पड़ी हुई है न शकरकंदी तो मैंने कहा के इसको जो है आज पकाते हैं वेसे भी नाश्ता हमने अभी किया है और जिस दिन आमलेट खाते हैं तो उस दिन तो हमें बूखी ने लगती इसलिए हम जो है तकरीबन तकरीबन लेटी ही जो है दुपहर का खाना खाते हैं तो आज है इंकी बारी तो यह थोड़ा सा पेंगरम हो जाए यह बहुत ही मोट अब यह नहीं है कि यह भारी नहीं बहुत बारी है तुम तो एक हाथ से उठा रही हो और यह बशकरकंदी हमने रेडी कर ली है आपकी मर्जी है आप चाट मसाले के साथ खाएं या यह इमली की चटिनी है जिसमें हमने धनिया खुशक पिसा हुआ पिसा हुआ लालमरच कुटा हुआ लालमरच और नमक डालकर और इसको केसे खाते हैं इसको हम यह इसमें डालकर खाते हैं और मैंने इसका लिंक दे दिया है डिस्कुर्शन में दूसरे चैनल पर आप देख सकते हैं और बना के खा सकते हैं अज्वा से पूछते हैं के कैसी बनी है यह हम खा रहे हैं अज्वा बता कैसी है अच्छी है यह कह रही है मैं इसी इमली के साथ नहीं खाई यह वेसे ही मैं चाट मसाले के साथ खाती हूं और इस तरह से इमली नहीं खाई तो यह बहुत खुश हो रही है कह रही है बहुत अच्छी है और जी यह है रात का खाना और यह है कड़ाई और यह है रोटी रोटी कैसी हो गई है यह बिल्कुल नहीं पक रही क्यूंकि गेसी नहीं है देखें यह कची रोटी जैसी बेबी निकाली है बिल्कुल नहीं है गे लिए नई पेंगे कमें अंधु आवश्य दो तो लाइक करें और शेयर करें लुए ने देखने